Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacolgy का चैप्टर नंबर फाइव का lecture number third, anti arrhythmic drugs. ठीक है ना। तो एंटी एरिथमिक, तो हमको पहले पता होना चाहिए एरिथमिया क्या होता है या एंटी एरिथमिक का मतलब क्या है, और जिसको हम लोग पूरी तरीके से फुल्ली डिटेल में कहां पढ़ चुके हैं, कोई बताओ, पता है किसी को कहां पढ़ा है हम लोगों ने? तो कुछ चीजें अगर मैं कहता हूं कि हम लोग पढ़ चुके हैं तो कहीं ना कहीं हम लोगों ने उसे दो चैप्टर हमारा लिंकअप है, या तो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री फर्स्ट ईयर का बहुत जरूरी है, वहां पर बहुत सारी चीजें हम लोगों ने बहुत डिटेल में कवर करी थी जिससे कि टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग हो सके। पूछा नहीं जाएगा वो, लेकिन टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग के लिए हम लोगों ने उसको बहुत डिटेल में किया था वहां पर। तो कहीं ना कहीं जिनको दिक्कत है कि नहीं पता एंटी एरिथमिक के बारे में डिटेल में, तो पक्के से जाकर के anti arrhythmic pharmaceutical chemistry mind nurture type कर देंगे तो आपको वो लेक्चर वहां पे मिल जाएगा। स्टार्टिंग में केवल ब्रीफ पढ़े उसको, पूरी डिटेलिंग दे रखी है कैसे कैसे क्या क्या चीजें हैं करके, ठीक है ना। और उसके बाद फिर यहां आ जाएं तो क्या माइंड में एक पूरा कॉन्सेप्ट सेट रहेगा। यहां पे हम उन सब चीजों को डिटेल में नहीं जा रहे क्योंकि वो सब चीजें डिटेल वाली चीजें हमसे यहां पूछी नहीं जाती हैं। बात समझ में आ रही है? तो फिर से ध्यान रखो, जो जो टॉपिक कह रहा हूं फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में दे रखे हैं, तो वहां उसके लिए आप लोग क्या करोगे, उस हेडिंग का नाम डालोगे, जैसे यहां पर anti arrhythmic drugs pharmaceutical chemistry mind nurture type करोगे इस तरीके से तो वो लेक्चर निकल के आ जाएगा। स्टार्टिंग की ब्रीफिंग वहां से देख सकते हो कि क्या क्या चीजें वहां पर दे रखी हैं, और स्टार्टिंग ठीक है ना समझ लोगे तो फिर इसमें फिर कुछ रह नहीं जाता है, फिर सिंपल हमें याद करना है, ठीक है। और एक चीज बता दूं मैं बेटा कि अगर फर्स्ट ईयर में जब फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री करते वक्त तुम लोगों ने कोई क्लासिफिकेशन याद कर रखी है और यहां पे तुम्हें लगता है कि इस बार क्लासिफिकेशन थोड़ी सी चेंज है, तो तुम लोग अपनी वो पुरानी वाली क्लासिफिकेशन को भी रख सकते हो। जैसे कि इस वाले ड्रग के केस में, ठीक है, अगर मैं आगे आ जाऊं तो यहां पर जो क्लासिफिकेशन है, ये क्लासिफिकेशन मैंने जो है अलग दे रखी है। अलग क्या दे रखी है, तरीके हैं अलग अलग, अलग अलग बुक्स में अलग अलग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग pharmacolgy पढ़ रहे हैं थे स्पेशल, तो स्पेशली हम लोगों ने जो है केडीटी वाली बुक को फॉलो किया हुआ है, ठीक है, तो उसके हिसाब से दे रखा है। तो कोई जरूरी नहीं है कि ऐसा ही करो, अगर तुम्हें फर्स्ट ईयर वाला याद है तुम उसको भी लिख सकते हो। क्लियर है बातें? तो अब एंटी एरिथमिया क्या होता है हम सबको पता है, हमारा हार्ट बीट जो है प्रॉपर नहीं धड़कता है, कम ज्यादा हो जाता है, धड़कनें बढ़ जाती हैं, कम हो जाती हैं, that is arrhythmia. अब उसको कंट्रोल करने के लिए कुछ दवाइयां इस्तेमाल करते हैं, सिंपल सी बात है। और डिटेल में जाना है तो फार्मास्यूटिकल का जो पढ़ रखा हमने pharmaceutical chemistry D pharm first year में, वहां पर जाके इसकी डिटेलिंग देखेंगे। फिलहाल सिंपल हम जहां डेफिनेशन समझते हैं क्या है definition. These are the drug used to prevent और ट्रीट, क्या रोकना है हमें यहां पर, irregularities of cardiac rhythm. Irregularities जो वो पैदा हो गई है कि रेगुलर रिदम नहीं बन रहा है, हार्ट बीट प्रॉपर नहीं आ रही है, दिल कायदे से नहीं धड़क रहा है, तो हम लोग यहां पर इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। जिससे कि क्या होता है कि हमारे पास आ, इन दवाइयों को यूज करके हम लोग इस इरेगुलरिटीज को, दिल जो कायदे से नहीं धड़क रहा है हम लोग उसको कायदे से धड़का सकते हैं, ठीक है ना। ओके, आगे आते हैं। Nearly 3 out of 4 patient of acute myocardial infarction, ठीक है ना, कह रहा है लगभग 3 में से 4 patient of acute myocardial infarction, ठीक है ना, and about half of those given general anaesthesia, जो एमआई के पेशेंट हैं और जिनको जनरल एनेस्थीसिया दिया जाता है उन at least some irregularities of cardiac rhythm, उनके अंदर कुछ इरेगुलरिटीज देखी गई हैं, ठीक है। Arrhythmias are the most important cause of sudden cardiac death. Arrhythmia are the most common important cause of sudden cardiac death. जो हार्ट अचानक से हार्ट की डेथ हो जाती है, हार्ट काम करना बंद कर देता है, उसमें काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है एरिथमिया, ठीक है ना। However only few arrhythmias need to be treated with anti arrhythmic drugs. सारे एरिथमिया को हमको ट्रीट करने की जरूरत नहीं है, यानी कि जितनी भी एरिथमिक कंडीशन क्रिएट हो जाती है उनमें कुछ ही कंडीशंस ऐसी हैं जिनको हमें ठीक करना पड़ता है, बाद बाकी तो नॉर्मल किसी ना किसी वजह से हो जाती है। अब यहाँ पर क्या है, डिटेल क्लासिफिकेशन। अब यहाँ पर एक चीज आप लोगों को शायद समझ में नहीं आएगी, जो ये जो वर्ड लिखा हुआ moderately decrease DV upon DT, ये डीवी क्या है बेटा, शायद फिजिक्स पढ़ी होगी अगर ट्वेल्थ में, तो पोटेंशियल याद आया, change in potential with respect to time. तो मेम्ब्रेन होती है, मेम्ब्रेन का कॉन्सेप्ट मैंने समझाया हुआ है d pharm फर्स्ट ईयर में, है ना। सोडियम पोटेशियम पंप की वजह से यहाँ पर एक वोल्टेज क्रिएट हो जाता है, वो सारी कहानियां बता रखी है। तो अगर इसके हिसाब से याद नहीं रखना है तो ये वाले पार्ट को हटा देना, डायरेक्टली क्या याद रखोगे, class 1 membrane stabilising agent, clear है। और ये उसके अंदर के एग्जाम्पल आ जाएंगे। मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग, जो मेम्ब्रेन होती है वो जब गड़बड़ करती है, जिसकी वजह से हार्ट बीट गड़बड़ा जाती है, तो मेम्ब्रेन को स्टेबलाइज करना है, उसके वोल्टेज में डिफरेंसेस क्रिएट हो जाते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर क्या है, ये moderately decrease DV upon DT of zero phase. अब जीरो फेज भी तुम लोगों को शायद नई डिटेल में पता होगा, ठीक है ना। साइकिल के फेजेस होते हैं जो चेंज होते हैं, उसमें क्या कहते हैं वोल्टेज जो होते हैं बदलते हैं, ठीक है। और पता है अगर, है ना, कहीं ना कहीं हम लोगों ने शायद इसको, अ, वोल्टेज वाला डिस्कस किया है कि नहीं किया, मेरे को ध्यान नहीं है, ठीक है। तो ये प्रोसेस अभी अगर नहीं पता है तो इसको छोड़ देंगे, केवल मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग एजेंट और उसके अंदर के ड्रग याद रखेंगे, ठीक है। Then, mm, class 2 anti adrenergic agent. अब एंटी एड्रीनर्जिक एड्रिनल वाला कॉन्सेप्ट आ गया यहाँ पर। Class third agent widening action potential. अब एक्शन पोटेंशियल का कॉन्सेप्ट क्लियर कर चुके हैं हम लोग, बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं हम लोग एक्शन पोटेंशियल क्या होता है, ठीक है, जो सिग्नल क्रिएट होता है। तो agent widening action potential, action potential को बढ़ा देंगे। Class fourth calcium channel blocker, जिसको हम लोग पढ़ चुके हैं, और drugs of PSVT, paroxysmal super ventricular tachycardia, ठीक है, प्रॉब्लम है एक टाइप की, उसके बारे में दे रखा है, इसको चाहो तो छोड़ भी दोगे चल जाएगा, अदरवाइज 1 2 3 और 4, ये 4 कैटेगरी की ड्रग्स हम लोगों ने फर्स्ट ईयर में भी कवर कर रखी है।
उसी के अकॉर्डिंग यहाँ टिक कर लोगे कौन कौन से ड्रग्स अपने फर्स्ट ईयर में थे, उनको खास फोकस करोगे। क्लियर है बातें? ठीक है। अब अंदर क्यूरिडीन, प्रोकेनामाइड, डाइसो पायरामाइड, अब सारे ड्रग्स को मैं रीड नहीं कर रहा यहाँ पर, ठीक है। कुछ खास खास हैं जिनको तुम लोग याद रख सकते हो, जैसे कि प्रोकेनामाइड आ जाएगा यहाँ पर, लिडोकेन आ जाएगा, देन यहाँ पर क्या आ जाएगा, प्रो, प्रोपाफिनोन, वीरापामिल आ गया, देन प्रोपनालोल आ गया, एस्मोलॉल, प्रोपनालोल पहले भी थे हमारे पास, ठीक है, एमिडोरिन, देन सोटालाल आ गया, सोटालोल, ठीक है, क्लास टू एज वेल। तो यहाँ पर क्या है, कुछ खास खास ड्रग्स हैं, और मैं फिर बता रहा हूँ यहाँ पे वो ड्रग्स, ये ड्रग्स मेरे इसको जो मेरे हिसाब से दिमाग में है वो है, लेकिन तुम लोग सिलेबस के हिसाब से यानी कि फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में जो ड्रग्स दे रखी है उसको लेकर के फोकस करोगे। क्लियर है बातें? क्लासिफिकेशन क्लास वन टू थ्री फोर देखो इस तरह से सिंपल बना सकते हो। मैंने कहा ना mind nurture, माइंड को नर्चर करना है, ऐसा मत याद करो, ऐसे याद कर लो, खत्म कहानी, कोई नंबर नहीं काटेगा। तो यह कई बार मेरे को मिल जाते हैं इस टाइप से, तो मैं डालने की कोशिश करता हूँ जिससे कि आप लोगों को क्या रहे, सहूलियत रहे, समझें कि बेटा सब सही है, ऐसे करो क्लासिफिकेशन ये भी सही है और ऐसे करोगे ये भी सही है, जिसने जैसे याद कर लिया बेटर है। सिंपल करने की कोशिश करो, ज़्यादा चीज़ें याद रहेंगी। ये मैं क्यों लेके आता रहता हूँ, ये इसलिए लेके आता रहता हूँ जिससे कि जो बच्चों को केवल पास होने से मतलब है तो अपना मिनिमम का रखें, पूरा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। Pharmacological action, then dose for pharmacological action, यहाँ पर सबका सेम ही है। The primary action of drug in the class is to limit the conductance of sodium and potassium across the cell membrane and local anaesthetic action, ठीक है ना। तो जब तुम फर्स्ट ईयर वाला देखोगे एंटी अरिथमिया वाला, तो वहां पे मैंने सोडियम पोटेशियम का पूरा कॉन्सेप्ट समझाया हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले प्राइमरी एक्शन क्या होता है, limit the conductance of sodium potassium across the cell membrane. इतना लिख दोगे सबके लिए सेम ही है। देन डोज आ जाएगी, डोज मैं फिर बता रहा हूँ वही जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ड्रग्स हैं उनकी डोज तुम लोग यहाँ पे याद कर लोगे, ठीक है ना। डोज बहुत सारी है, जितनी याद कर पाओ उतना बेटर, वरना डोज एक क्वेश्चन मान के चलो तीन नंबर से ज्यादा नहीं आएगा क्वेश्चन, तीन तीन नंबर से ज्यादा, तो कम से कम पांच पांच डोज याद कर लोगे। और कोशिश जब करना, हमेशा मैं क्या बताता हूँ कैसे याद करोगे डोज, डोज याद करने का तरीका क्या है, जैसे कि चार क्लास है, एक इसका याद करोगे, एक इसका, एक इसका, एक इसका, चार अगर क्लासेस हैं या चार कैटेगरीज हैं तो सबकी एक एक ड्रग का याद करने की कोशिश करोगे, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो सबसे बेस्ट तरीका होता है। देन इंडिकेशन, तो इंडिकेशन तुम लोग देखोगे अगर फर्स्ट ईयर वाला जिसमें जितनी भी टाइप की हमारे पास एरिथमिया है वो सब यहां लिख दोगे। Atrial ventricular arrhythmia, extrasystole, supraventricular arrhythmia, paroxysmal supraventricular tachycardia, tachycardia, atrial flutter, atrial fibrillation, ये सब टाइप ऑफ एरिथमिया है। Ventricular tachycardia, ventricular fibrillation, atrioventricular block. तो इन सब कैटेगरी यानी कि जितनी भी कैटेगरी तुम लोगों ने फर्स्ट ईयर में याद करी है अगर, तो वो यहां लिख दोगे, इंडिकेशन हो गया हमारा।
ठीक है ना, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे और हमारा काम हो जाएगा। देन कॉन्ट्रा इंडिकेशन सेम सबके लिए, ठीक है ना, जैसे हमेशा पढ़ाता आया हूं मैं। हाइपर सेंसिटिव तो लिखोगे लिखोगे, प्रेगनेंसी, लैक्टेशन, सेकंड और third degree of AV block जो होता है हमारा एट्रियोवेंट्रिकुलर ब्लॉक होता है हार्ट का, अगर वो वाला केस है तो इस्तेमाल नहीं करेंगे। सीवियर कंजेस्टिव हार्ट फेलियर है तो इस्तेमाल नहीं करेंगे। हाइपोटेंशन है, बीपी बहुत लो रहता है इंसान का तो बड़ा देख के इस्तेमाल करेंगे इसका। और कार्डियोजेनिक शॉक है ना, अगर कार्डियोजेनिक शॉक है जो हम पढ़ेंगे अभी आगे जाकर के, उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल हम लोग नहीं पढ़ेंगे करेंगे, ठीक है ना, क्लियर है। तो अगेन ये छोटा सा चैप्टर मैंने कहा था, इसका जो सबसे पहला चैप्टर था वही थोड़ा सा लेंथी हुआ था, उसमें चीज़ें कुछ समझानी पड़ी थी। इसके बाद सारे दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के लेक्चर हैं, ठीक है, बहुत सिंपल सिंपल है, ऐसे हमारे आगे भी चलेंगे। प्रीवियस चैप्टर को पक्के से फोकस रखना है। और एक चीज़ बता दूं मैं, जहां अटक जाते हो वहां जाकर तुरंत पिछला रिवाइज पक्का कर लें, इससे कि क्या है पढ़ाई बहुत आसान लगेगी, कॉलेज बिल्कुल भी टफ नहीं लगेगी। और क्लासिफिकेशन जो है वो फर्स्ट ईयर वाले अगर याद है तो फर्स्ट ईयर वाले ही क्लासिफिकेशन लिखो, नया याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये अपना ऐप, ये मेरा नंबर, ये अपने ऐप के अंदर क्या क्या आपको मिलने वाला है और क्या करना है, रिवाइज करना है। रिवीजन करोगे तो बहुत ही अच्छे नंबरों से पास हो गए। और रिवीजन तो बेटा हर जगह प्रैक्टिस है ना, लाइफ में कोई भी काम है जब प्रैक्टिस करोगे उसमें परफेक्ट हो जाते हो। तो रिवीजन करना है और पढ़ाई करनी है। All the best.